नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जनरल स्टडी पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। हामिद अंसारी ये हमारे फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट हैं, इनके द्वारा ये आर्टिकल लिखा गया है। आर्टिकल में सबसे पहले बात की जाती है अरब नेशनलिज्म की। अरब नेशनलिज्म का मतलब क्या है? देखो, अरब नेशनलिज्म एक नेशनलिस्ट आइडियोलॉजी है जो एसर्ट करती है सभी अरब्स जो हैं वो एक नेशन है। Arab nationalism ideology Arab people के बीच में यूनिटी को प्रमोट करती है। अरब सिविलाइजेशन, अरब लैंग्वेज और अरब्स का जो लिटरेचर है उसकी ग्लोरी को सेलिब्रेट करती है ये आइडियोलॉजी। और सबसे लास्ट में Arab world में पॉलिटिकल यूनियन होना चाहिए, मतलब Arab world में यूनिटी होनी चाहिए, इसका आह्वान किया जाता है अरब नेशनलिज्म आइडियोलॉजी के द्वारा। देखो, फर्स्ट वर्ल्ड वार तक वर्ल्ड में जो अरब स्पीकिंग लैंड्स थे, चाहे वो वेस्ट एशिया में हो या फिर नॉर्थ अफ्रीका में हो, ऑलमोस्ट सभी अरब स्पीकिंग लैंड्स को गवर्न किया जाता था, उन पर रूल था डायरेक्टली और इनडायरेक्टली ओटोमन एम्पायर का। ओटोमन एम्पायर यानी आज का टर्की। लेकिन जैसा आप जानते हो, ओटोमन एम्पायर की हार हुई थी फर्स्ट वर्ल्ड वार में। उसके बाद वो कंट्रीज जिन्होंने फर्स्ट वर्ल्ड वार जीता था उन्होंने ओटोमन एम्पायर को टुकड़ों में बांट दिया था और ओटोमन एम्पायर से काफ़ी सारी टेरिटरीज छीन ली गई थी। तो फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद कई सारे देश बने अलग से जिनमें अरब लैंग्वेज को बोला जाता था। आज देखो, Arab world में 22 देश आते हैं जिनको यूएन की तरह यूएन की तरफ से रिकॉग्नाइज किया गया है। कॉमन चीज इन 22 देशों में ये है, मतलब, मतलब Arab world में जो 22 देश आते हैं उनमें कॉमन चीज है अरब लैंग्वेज। राइटर इसके बाद ये भी बोलते हैं, हो सकता है कि वर्ल्ड हिस्ट्री में क्वेश्चन पूछ लिया जाए। राइटर ये कहते हैं कि अरब नेशनलिज्म की शुरुआत जो होती है ये 19वीं शताब्दी में होती है। 19वीं शताब्दी में जब सीरियन साइंटिफिक Society की सीक्रेट मीटिंग हुई थी तो उस समय अरब नेशनलिज्म के बीज बोए गए थे। बाद में सीरिया से जो क्रिश्चियंस हैं दूसरे इलाकों में गए, फॉर एग्जांपल इजिप्ट में, तो अरब नेशनलिज्म के जो आइडिया हैं वो फैलने स्टार्ट हो गए।
उस समय जैसा हमने डिस्कस किया कि अरब रीजन्स को डायरेक्टली इनडायरेक्टली ओटोमन एम्पायर के द्वारा रूल किया जा रहा था, तो जो ये अरब नेशनलिस्ट थे, ये इन्होंने मांग की कि अरब स्पीकिंग रीजन्स को ऑटोनॉमी दी जाए, अरबिक लैंग्वेज को यूज़ करने दिया जाए और पीस टाइम में अरबिक रिक्रूट्स का डिप्लॉयमेंट होना चाहिए। ये सब डिमांड्स रखी गई थी अरब नेशनलिस्ट के द्वारा शुरुआत में नाइनटीन सेंचुरी में, जब अरब स्पीकिंग लैंड्स को रूल किया जा रहा था ओटोमन एम्पायर के द्वारा। लेकिन देखो, यंग टर्क्स ने काफ़ी सप्रेस किया अरब नेशनलिज्म को और इसके बाद अरब नेशनलिज्म का और ज़्यादा मजबूती से रिसर्जेंस हुआ। ये यंग टर्क्स कौन थे? यंग टर्क्स देखो टर्की में, यानी उस समय ओटोमन एम्पायर में वो लोग थे जो मोनार्की के बजाय कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट को सपोर्ट करना चाहते थे। तो ये हमने अरब नेशनलिज्म के बारे में बेसिक बातें डिस्कस कर ली। इसके बाद राइटर बोलते हैं अरब नेशनलिज्म के जो ऑब्जेक्टिव्स थे क्या उनको अचीव किया गया है? राइटर कहते हैं इसका आंसर है नो। हाँ, एक चीज ये और बतानी थी कि 1945 के बाद अरब लीग का भी निर्माण हुआ। उस समय ब्रिटिशर्स ने सपोर्ट किया था अरब लीग की डिमांड को और ब्रिटिशर्स के प्रमोट करने पर लीग ऑफ अरब स्टेट्स बनी 1945 में। तो क्वेश्चन अब ये उठता है, लीग ऑफ अरब स्टेट्स का जो ऑब्जेक्टिव था, क्या वो ऑब्जेक्टिव सर कर पाई है ये लीग? क्या अपने लक्ष्य को अचीव कर पाई है? राइटर कहते हैं इसका आंसर है no. UNDP human development report के अनुसार अरब, काफ़ी सारे अरब स्टेट्स में फ्रीडम का अभाव है, वुमन का एम्पावरमेंट नहीं हो रहा है, वुमन की जो दशा है काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, नॉलेज का काफ़ी डेफिसिट है, काफ़ी सारे अरब कंट्रीज़ में पार्टिसिपेटरी Governance नहीं देखने को मिलती, मोनार्की है, अथॉरिटेरियन रजीम है, इंडिविजुअल्स के पास कम फ्रीडम हासिल है कई अरब कंट्रीज़ में। जैसे देखो सऊदी अरेबिया, यूएई, इन देशों में कहाँ पे डेमोक्रेसी है? बहुत सारे देश हैं Arab world में जहाँ पर अभी भी राजा का रूल है, किंग का रूल है, डेमोक्रेसी नहीं है। 2011 में कई अरब कंट्रीज में अपराइजिंग हुई थी कि डेमोक्रेसी इस्टाब्लिश हो, बट ज़्यादातर देशों में उस डिमांड को वायलेंटली सप्रेस कर दिया गया स्टेट के द्वारा, मतलब पूरी तरह से दबा दिया गया कि ऐसी किसी मांग को लेकर लोग सड़कों पर आए ही ना। उस समय Arab world में डिविजन्स भी देखने को मिले थे, क्योंकि देखो सभी अरब कंट्रीज में मोनार्की नहीं है, कुछ देशों में डेमोक्रेसी भी है, तो फिर डिविजन्स देखने को मिले थे जो डेमोक्रेटिक कंट्रीज हैं Arab world की, उनका ये मानना था कि लोग जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं डेमोक्रेसी की मांग को लेके उन्हें नहीं दबाना चाहिए, लेकिन जहां पे मोनार्की है वो इस बात को लेके खुश नहीं थे कि बाकी देश आप एक प्रकार से हमारे देश में प्रोटेस्टर्स को सपोर्ट कर रहे हो, ये गलत है। मतलब एक लाइन में बोले 2011 में जो अरब अपराइजिंग हुई थी, विभिन्न देशों में जो प्रोटेस्ट हुए थे Arab world के, उन प्रोटेस्ट की वजह से अरब यूनिटी पर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा, अरब यूनिटी और ज़्यादा कमज़ोर हुई। इसके बाद राइटर कहते हैं देखो एक इशू ऐसा है जिसको लेके कम से कम सभी अरब कंट्रीज की राय एक है, वो है पैलेस्टीन का इशू। सभी अरब कंट्रीज मानते हैं कि इजराइल और पैलेस्टीन के बीच जो डिस्प्यूट है उसका समाधान टू स्टेट सॉल्यूशन की फॉर्म में है, यानी टू स्टेट्स का निर्माण होना चाहिए, एक इजराइल और दूसरा पैलेस्टीन। बट देखो अब अप्रोच जो है विभिन्न अरब कंट्रीज की वो धीरे धीरे चेंज हो रही है। सबसे पहले तो 1979 में इजिप्ट ने इजराइल के साथ एग्रीमेंट साइन किया, इजराइल को रिकॉग्नाइज किया गया इजिप्ट के द्वारा, और बदले में इजराइल ने इजिप्ट का लैंड सिनाई पेनिनसुला वो लौटा दिया। उससे पहले देखो जैसा आपको पता है काफी वार्स भी हो चुके हैं अरब कंट्रीज के बीच में और इजराइल के बीच में। इजराइल को सपोर्ट किया जाता है यूएसए और यूएसए के दूसरे एलाई कंट्रीज के द्वारा। 1967 के आसपास भी वार हुआ, 73 के आसपास भी वार हुआ, <coughs> सॉरी, और 1947 के आसपास भी वार हुआ था। तीन वार्स हो चुके हैं, बट हर बार अरब कंट्रीज को हारना पड़ा और इजराइल ने पहले की अपेक्षाकृत भी ज़्यादा लैंड हड़प लिया युद्ध के बाद। लेकिन पहले जो अरब कंट्रीज एकजुट हुआ करते थे इजराइल को हराने के लिए और इजराइल से पैलेस्टीन का लैंड छुड़वाने के लिए, उतना एकजुटता, उतनी यूनिटी आज के समय में नहीं दिखाई देती। जैसे देखो 1979 में तो इजिप्ट ने रिकॉग्नाइज कर लिया इजराइल को, उसके बाद जॉर्डन ने भी नाइन्टीज़ में रिकॉग्नाइज कर लिया था इजराइल को। Oslo peace time accord sign हुआ, ये नाइन्टीज़ में साइन हुआ था। इस अकॉर्ड में इजराइल और पीएलओ यानी पैलेस्टीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन, इन्होंने एक दूसरे को रिकॉग्नाइज कर लिया था। बाद में सऊदी पीस प्लान आया 2002 में। सऊदी पीस प्लान में काफ़ी सारी बातें बोली गई थी कि जो 22 अरब स्टेट्स हैं वो इजराइल के साथ पीस एग्रीमेंट साइन करने को तैयार हैं, लेकिन बदले में कुछ कंडीशंस रखी गई थी, जैसे पैलेस्टीन की फॉर्म में एक अलग से स्टेट का निर्माण हो। हालांकि ऐसा हुआ नहीं। ये सब चीज़ें पास्ट में हो चुकी हैं। और अभी हाल ही में क्या हुआ, अब्राहम एकॉर्ड साइन हुआ। अब्राहम एकॉर्ड में यूएई और बहरीन, ये दो देश इजराइल को अब रिकॉग्नाइज कर चुके हैं। पहले सिर्फ जॉर्डन और इजिप्ट ने रिकॉग्नाइज किया था इजराइल को, अब यूएई और बहरीन ने भी इजराइल को रिकॉग्नाइज कर लिया है। अब देखो, राइटर साफ तौर पर यह बोलना चाहते हैं कि इस प्रकार से अब ज़्यादा से ज़्यादा अरब स्टेट्स इजराइल को रिकॉग्नाइज करते जा रहे हैं। मतलब टू स्टेट सॉल्यूशन की जो मांग है उसको वो छोड़ते जा रहे हैं। इसके रीजंस भी हैं, ऐसा आखिरकार क्यों है कि अरब स्टेट्स अब इजराइल को रिकॉग्नाइज करते जा रहे हैं। मेनली तीन रीजंस हैं। सबसे पहला रीजन है ईरान से खतरा ज़्यादा है, दूसरा reason spread of regional terrorism और चौथा रीज-, अ, तीसरा रीजन राइज ऑफ इस्लामिज्म। इन रीजंस के कारण अरब स्टेट्स जो हैं उन्हें लगता है इजराइल आज के समय में हमारा सबसे बड़ा दुश्मन नहीं है, सबसे बड़ा जो दुश्मन है वो ईरान है, सबसे बड़ा दुश्मन रीजनल टेररिज्म का स्प्रेड होना है और इस्लामिज्म का राइज होना है। इवन अरब कंट्रीज को अब विश्वास भी नहीं है पीएलओ की लीडरशिप पर, यानी पैलेस्टीन लिबरे-, लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन की लीडरशिप पर। लास्ट में हामिद अंसारी ये सजेस्ट करते हैं, देखो टू स्टेट सॉल्यूशन को अचीव करना अब काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट है। इजराइल नहीं मानने वाला है कि पैलेस्टीन की फॉर्म में एक अलग से देश का निर्माण हो। कम से कम एक ही देश रहे और उस देश में पैलेस्टीनियन को प्रॉपर राइट्स मिले, इसको हम अचीव कर सकते हैं। समझ गए? काफ़ी इंपॉर्टेंट बात हामिद अंसारी बोल रहे हैं। वो बोलते हैं टू स्टेट का निर्माण होना अब बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लगता है, इसलिए एक ही देश रहे, फॉर एग्जाम्पल इसराइल, और इसमें जो पैलेस्टीनियन रहते हैं उनको प्रॉपर राइट्स मिले, ऐसा पॉसिबल हो सकता है। हो सकता है शुरुआत में इजराइल जो है वो पैलेस्टीनियन को राइट ना दे, लेकिन देखो जैसा साउथ अफ्रीका में जो गवर्नमेंट थी वाइट स्कीम, उन्होंने रंग भेद की नीति अपनाई थी, काफ़ी दुनिया भर के देशों के द्वारा साउथ अफ्रीका का क्रिटिसिज्म किया गया था। उसी प्रकार से अगर इजराइल पैलेस्टीनियन को राइट नहीं देगा तो विभिन्न देश आवाज उठाएंगे कि भैया आपने पैलेस्टीन की फॉर्म में अलग से देश का निर्माण भी नहीं होने दिया, कम से कम अब आप पैलेस्टीनियन को राइट्स तो दीजिए। फिर इजराइल को प्रेशर में आके पैलेस्टीनियन को राइट देने होंगे। इस सॉल्यूशन की तरफ अब आगे बढ़ा जा सकता है, ऐसा हामिद अंसारी बोलते हैं। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया अरब नेशनलिज्म के बारे में।
इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.